Morning friends, ajay recipes में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं Lachha paratha. गेहूं के आटे का बना हुआ Garlic lachha paratha हम आपको दिखाएंगे किस टाइप से इसका देखो इतने सारे की इसमें लेयर होगी, लच्छे होंगे और बहुत सारे के लेयर का पराठा हम आपको दिखाएंगे। इसके लिए मैंने आटा लिया है, थोड़ा सा मैंने 200 ग्राम आटा लिया है। इसमें मैंने थोड़ा सा घी लिया है और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंगली लेंगे हम। यहाँ पे हम नमक डालेंगे। सबसे पहले नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा डाल सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। थोड़ा नमक डाल करके इसमें मैं एक चम्मच ये घी की डाल रहा हूँ। घी हमने तवा लिया था, देसी घी है इसको, और इसको डाल करके घी को मिक्स करेंगे। इस तरह से हम इसके मिक्स करके इसमें थोड़ा सा पानी डाल करके इसका डो तैयार करेंगे। जैसे आप रोटी का आटा लगाते हैं उसी तरीके से हमारे को डो तैयार करना है। आप इसमें पानी बीच-बीच में डालते रहें और एक रोटी का डो तैयार कर लें। आपको बहुत ज़्यादा टाइट डो नहीं बनाना है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी डो नहीं बनाना है। नॉर्मल डो आप तैयार करेंगे और ये जब डो आपका तैयार हो जाए तो हम इसको 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब मैं कुछ लहसुन ले रहा हूँ, लहसुन की कलियाँ हैं जिसको हमने छील लिया था, इसको हम कूट करके एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। यहाँ पे मैंने इसका एक लहसुन का पेस्ट तैयार कर लिया। इसके अलावा मैं बटर ले रहा हूँ, अमूल का मैंने बटर लिया है, आधी टिकिया मैंने यहाँ पे ली है। आप कोई से भी ब्रांड का बटर ले सकते हैं। ये जो बटर था उसमें मैं लहसुन का पेस्ट डाल दूंगा। अब मैं यहाँ पे chili flakes डाल रहा हूँ। Chili flakes से बहुत अच्छा टेस्ट आता है और चिरपरा स्वाद आता है, इसलिए मैंने chili flakes लिया है। एक मैं इसमें पिज़्ज़ा में डालने वाला oregano भी ले लूँगा। ये oregano से बहुत बढ़िया स्वाद आएगा, इसलिए मैंने लिया है। आपके पास oregano नहीं हो तो आप इसको अवॉइड भी कर सकते हैं। इन सबको हम मिला देंगे। मैंने यहाँ पे बटर जो लिया है फ्रिज में से निकाला है, इसलिए थोड़ा सा हार्ड है। आप चाहें तो सॉफ्ट बटर ले लें नॉर्मल टेम्परेचर पे। यहाँ पे मैं इसको मिक्स कर दूंगा। एक मैंने हरे धने और पुदीने की पत्तियाँ ली थी, थोड़ी सी काट ली थी मैंने इन्हों को, दोनों को मिक्स कर लिया था। ये हम इसमें डाल देंगे और एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। आप चाहें तो बटर में हरा धनिया और पुदीना न डालें, अलग से भी आप रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे मिक्स कर दिया है, आप चाहें तो अलग से भी रख सकते हैं और जब आप पराठा बनाएं तो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम एक लोया लेंगे, जैसे आप रोटी का लोया बनाते हैं उस तरीके से आपको बनाना है। पलोथन लेना है, थोड़ा सा चकले पे भी पलोथन डालना है और एक रोटी तैयार करनी है। रोटी आपको पतली बेलनी है, लेकिन रोटी आपको लंबी बेलनी है, बड़ी बेलनी है, यानी कि जितना आपका चकला है उतने साइज़ की हमने रोटी बेली है। यहाँ पे हम बटर जो हमने बनाया था मिक्सचर, उसका बटर हम इस पे ले रहे हैं। यहाँ आप डायरेक्ट चाहें तो तेल या देसी घी का इस्तेमाल डायरेक्ट भी कर सकते हैं, बटर नहीं लगाना चाहें तो। और ये जो हरे धने और पुदीने की जो पत्तियाँ थी वो भी मैं इसके ऊपर डाल दूँगा। गार्लिक भी है इसके अंदर, गार्लिक है, हरा धनिया है, पुदीना है, वो हम डाल देंगे। अब इसकी आप लेयर बनाएंगे। देखिए इस तरीके से आपको थोड़ा सा आगे लेयर लेनी है, फिर पीछे जाना है। जैसे आप नाव या कागज़ का पंखा तैयार करते हैं, इस तरीके से आप आगे जाएंगे और फिर वापस बैक आएंगे। इस तरीके से आपको लेयर बनानी है। बड़ी सावधानी से आप ये देखें, इस तरीके से आपको बनाना है और ऐसे करके आपको एक टोटल पराठा तैयार करना है। लास्ट में आपको इस तरीके से दबाना है और आपकी जो फिंगर होगी वो कॉर्नर पे जहाँ पे आपने ये लिया है वहाँ होगी। यहाँ पे मैं थोड़ा सा पलोथन लगा दूंगा, उसके बाद थोड़ा सा इसमें बटर लगा दूंगा और इसके ऊपर एक बार और थोड़ा सा हम पलोथन फैला देंगे ताकि ये ढंग से चिपक सके। अब हम यहाँ पे उंगली लगाएंगे और इसका कोने इस तरीके से दबाएंगे ताकि ये पूरा एक गोल शेप इसमें आ जाएगी। उंगली आपको नहीं निकालनी है और लेयर इसको लास्ट में जहाँ से आप उंगली हटाएंगे वहाँ लास्ट की लेयर इसको लगा देंगे और दबा देंगे। यहाँ हम इसको दबा देंगे और इस तरीके से एक इसका बनाएंगे। यहाँ पे थोड़ा सा पलोथन ले लेंगे चकले पे और इसको दबाएंगे। लेकिन आप जब बेलन का इस्तेमाल करें तो बहुत सॉफ्ट हाथ से करें। आप चाहें तो इसको हाथ से भी दबा करके और एक रोटी का शेप दे सकते हैं। यहाँ पे मैंने बेलन का इस्तेमाल किया है, परंतु बहुत सॉफ्ट हाथ से है। ज़्यादा यदि हार्ड आप बेलन चलाएंगे तो ये लेयर इसमें अच्छी नहीं बन पाएगी, Lachha paratha ज़्यादा अच्छा नहीं बन पाएगा। अब हमने एक तवा लिया है। तवा गर्म होने के बाद में इसमें ये Lachha paratha डाल दिया है हमने इसके ऊपर और इसको हम सेकेंगे। इसमें जब ये एक तरफ से सिक जाएगा तो इसका डायरेक्शन चेंज कर देंगे। थोड़ा सा हम यहाँ पे घी लगा लेंगे। घी लच्छे पराठे में आपको ज़्यादा मात्रा में लगाना है, ये ध्यान रखें। और आपको दो बार घी लगाना पड़ेगा। एक बार में Lachha paratha घी सोख लेता है, इसलिए हम इसमें दो बार लच्छा पराठे में घी लगाएंगे। आप किसी पलटे की सहायता से इसका डायरेक्शन चेंज कर दें। इसके ऊपर भी हम घी लगा लेंगे। घी आपको इसमें ज़्यादा मात्रा में लगाना है ताकि ज़्यादा अच्छे लच्छे बन सके, इसमें ज़्यादा अच्छा लेयर बन सकेगी। इस तरीके से जब ये Lachha paratha बनेगा तो खाने में बड़ा मज़ेदार होगा। यहाँ पे हम इस पे पूरी तरह से घी लगा देंगे और इसका डायरेक्शन चेंज कर देंगे। डायरेक्शन चेंज करेंगे तो जो हमने पहले घी लगाया था वो पूरी तरीके से पराठे ने सोख लिया। एक बार और दोबारा घी लगा देंगे, इससे अच्छा टेस्ट आएगा और लेयर भी अच्छी बन पाएगी। इसलिए दो बार आप घी लगाएं जब भी आप पराठे बना रहे हो तो इसको दबा दें ताकि ये पराठा जल्दी सिक सके। ये आपका Lachha paratha बनकर के तैयार हो गया। इसमें बहुत सारी की लेयर तैयार हो गई। अब एक पराठा दूसरा हम आपको बता देते हैं। एक आप रोटी का लोया लेंगे, उसको आप पलोथन की सहायता से जैसे आप रोटी बनाते हैं वैसे ही आपको बनाना है। इसको पतला बेलना है आपको, जितना आपका चकला है उस आकार का बेलें। यदि आप चकले का इस्तेमाल नहीं कर रहे तो रसोई की गैस की पट्टी पे यदि आप बना रहे हैं तो भी आपको बड़ा बनाना है ताकि ज़्यादा अच्छे लच्छे बन सके, बड़ा बन सके। अब हम यहाँ पे बटर लगा देंगे। आप चाहें तो घी या तेल लगा सकते हैं इसके ऊपर। ये लगाना बेहद ज़रूरी है ताकि इसमें अच्छे लेयर बन सके, अच्छा लच्छा बन सके। यहाँ पे मैं थोड़ा सा गार्लिक और हरे धनिया और पुदीने की जो पत्तियाँ होंगी वो भी फैला दूंगा ताकि इसमें इसका टेस्ट आ सके। आप इसके बिना भी बना सकते हैं, पुदीना, हरा धनिया, गार्लिक नहीं बनाए तो भी Lachha paratha बन जाएगा। इस तरीके से आपको एक कोना आगे दबाना है, दूसरा कोना डबल लेयर में लेना है, उसके बाद वापस उसको बैक लाना है। ये देखिए थोड़ा सा आगे करके डबल लेयर लेंगे, फिर उसको वापस बैक लाएंगे। इस तरीके से सारा हम इसको एक लेयर कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद में इसके ऊपर थोड़ा सा पलोथन लगा करके थोड़ा सा हम इसके ऊपर बटर लगा लेंगे ताकि ये जब हम इसको राउंड दें तो ये ढंग से चिपक सके। इस तरीके से हम इसको ऑयल लगा लेंगे, ये बटर लगा लेंगे, थोड़ा सा पलोथन लगा लेंगे। अब आप उंगली जो है वो एक कोने पे रखें और इसको राउंड देते जाएं, सारे लेयर को आप इस तरीके से राउंड देते चले जाएं। और ये लास्ट की जो लेयर होगी जहां आपने उंगली हटाई वहां पे इस लेयर को अंदर डाल करके और इस टाइप से दबा करके और इसका कंप्लीट करना है। और आप इसको बेलन की सहायता से बेलें या हाथ से भी बेल सकते हैं, सॉफ्ट हाथ से बेलें ताकि इसकी लेयर दबे नहीं। थोड़ा सा पलोथन लगा लेंगे और जैसे आप रोटी बनाते हैं उस तरीके से आप इसको बनाना है। ये आपका Lachha बन करके तैयार हो गया पराठा। अब आप जैसे पहले हमने जो तवे पे सेका था उसी तरीके से इसको भी आपको सेक लेना है। इसमें बटर का इस्तेमाल किया है हमने, गार्लिक का इस्तेमाल किया है हमने, हरे धने और पुदीने का इस्तेमाल किया है, oregano और chili flakes भी डाला है। इससे इसका टेस्ट बहुत ज़बरदस्त आएगा, टेस्टी पराठा बनेगा। देसी घी का इस्तेमाल कर रहे हैं, इससे इसका ज़्यादा अच्छा स्वाद आएगा। देसी घी आपकी इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाता है, आपको स्ट्रांग बनाता है और इसका टेस्ट में भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। इसलिए आप तेल की बजाय देसी घी का इस्तेमाल करें, उससे ज़्यादा अच्छा पराठा बन सकेगा। ये मैंने दोनों साइड से इस पर घी लगा लिया है और घी लगा करके हमने इसको दोनों तरफ से सेक लिया है। ये आपके पराठे बन करके सिक करके तैयार हैं। इस तरीके से आप किसी पलटे की सहायता से इसको दबा दें और जल्दी से आप सेक लें। गैस आपको बिल्कुल लो पे ही रखनी है, तेज़ आंच में गैस नहीं सेकनी है। ये देखिए ये किस तरीके से आपका लेयर वाला एक पराठा बनकर के तैयार हो गया। इसमें बहुत सारे की लेयर है और हमने ये गेहूं के आटे से बनाया है, मैदा का हमने बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं किया है। एक हेल्थी टेस्टी लेयर वाला आपका पराठा बनकर के तैयार हो गया। यदि आपको ये हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो आप इसे ट्राई करें। यदि आपके कोई कमेंट्स हो, सुझाव हो तो दें। यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें। आप इसे सब्जी के साथ, दही के साथ या चटनी के साथ परोस सकते हैं। खाने में बहुत टेस्टी होगा, लाजवाब होगा, बच्चों को, बड़ों को, सभी को बहुत पसंद आएगा। इस रेसिपी को ट्राई करें और अपने कमेंट्स हमारे साथ शेयर करें। थैंक्स।